Hello dosto, स्वागत है आपका फिर से हमारे YouTube channel AV auto blogs में। दोस्तों, पिछले video में हमने mid size suv का sales फिगर जाना था कि october 2020 में सभी mid size suv का sales फिगर कितना रहा। तो दोस्तों, इस video में हम टोयोटा और टाटा के model wise सभी का sales जानेंगे। तो चलिए video को शुरू करते हैं, video को full ज़रूर देखें। तो चलिए पहले बात कर लेते हैं टोयोटा वेलफायर की। तो october में इसकी 29, उनतीस यूनिट बिकी हैं और वहीं बात करें टोयोटा कामरी की तो 38 यूनिट बिकी हैं। और आगे बात करें टोयोटा यारिस की तो इसकी 373 यूनिट बिकी हैं october 2020 में। चलिए बात कर लेते हैं अब टोयोटा फॉर्चूनर की। तो इसकी october 2020 में 1472 यूनिट बिकी हैं। ये ex showroom price 28.66 lakh से शुरू होकर 34.43 लाख तक मिलती है। और अब बात कर लेते हैं टोयोटा ग्लांजा की, तो इसकी october में उनतीस सौ अठहत्तर, two thousand nine hundred seventy eight unit बिकी हैं। और बात करें अर्बन क्रूज़र की, जो अभी हाल ही में लॉन्च की गई है, तो इसकी october 2020 में 3006 यूनिट बिकी हैं। और अब बात करें जो टोयोटा की सबसे ज़्यादा बिकने वाली फोर व्हीलर है तो वो है इनोवा क्रिस्टा। इसकी october 2020 में 4477 यूनिट बिकी हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं टाटा के बारे में। तो टाटा की जो सबसे कम बिकने वाली कार रही october 2020 की, वो रही टाटा टिगोर। इसकी october में 1501 यूनिट बिकी हैं। हालांकि october 2019 के मुकाबले इसका sales फिगर तीस परसेंट, थर्टी परसेंट ज़्यादा हुआ है। october 2019 में इसका sales फिगर 1151 यूनिट था। और चलिए बात कर लेते हैं टाटा हैरियर की। तो टाटा हैरियर की october 2020 में 2398 यूनिट बिकी हैं। इसी महीने 2019 में इसकी सिर्फ 1258 यूनिट बिकी थी। इसका भी sales फिगर 91% ज़्यादा हुआ है october 2019 के मुकाबले। अब चलिए बात कर लेते हैं उस गाड़ी के बारे में जो टाटा के लिए हमेशा मोस्ट सेलिंग रहती है, पर इस बार टाटा की सभी मॉडल्स में थर्ड पोजीशन पर आ गई है, तो वो है टाटा टियागो। इसकी 6083 यूनिट बिकी हैं। हालांकि इसका भी sales फिगर 11% ज़्यादा हुआ है october 2019 के मुकाबले। october 2019 में इसकी 5460 यूनिट बिकी थी। चलिए बात कर लेते हैं आप प्रीमियम हैचबैक टाटा अल्ट्रोज की। इसकी अब तक एक महीने में इतनी यूनिट कभी नहीं बिकी थी। इसकी october 2020 में 6730 यूनिट बिकी हैं। हालांकि october 2019 में ये लॉन्च ही नहीं हुई थी।
चलिए अब बात कर लेते हैं टाटा की तरफ से जो मोस्ट सेलिंग कार रही वो रही टाटा Nexon. इसकी 6888 यूनिट बिकी हैं। दोस्तों, अगर आप mid size SUV का sales फिगर जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहां से आप मिड साइज़ और sub compact SUV का sales जान सकते हैं। अगर बात करें october 2019 के sales फिगर की तो Nexon की 4438 यूनिट बिकी थी, मतलब इसका भी sales फिगर 55% ज़्यादा हुआ है october 2019 के मुकाबले। तो दोस्तों, बस इस video में इतना ही। अगर video अच्छा लगा हो तो video को like करें, share करें और हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर subscribe करें। दोस्तों, अगर आप Mahindra, मारुति सुजुकी या Hyundai के model wise sales जानना चाहते हैं तो उनका भी डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहां से जाकर आप video को वॉच कर सकते हैं। धन्यवाद।